हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? सोचते हैं कि आप सब सही होंगे और हम लोगों का पढ़ाई भी आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा। We are working very hard for providing you the best as we can. Okay, so please like, subscribe and comment our channel the BITN। और आप लोग अपना फीडबैक भी देते रहिए समय समय पर कि कैसा लग रहा है आप लोगों को हमारा वीडियो और काम आ रहा है या नहीं आ रहा है, then we will improve. Okay, अगर आप हम लोगों को बताएंगे ही नहीं तो then we will think that we are providing you enough content. So आप लोग अपना डिमांड कीजिए, अपने हिसाब से उसको कस्टमाइज़ करवाइए। In fact in short term I am saying that put pressure on us. Okay, so अगर आप प्रेशर करेंगे then we will provide you the best video. Okay, so हम पहले चार वीडियोस डाल चुके हैं Biology का और उसमें हम लोगों ने न्यूट्रिशन को कम्प्लीटली डील कर चुके हैं हम लोग। न्यूट्रिशन में आपका ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन, हेटरोट्रॉपिक न्यूट्रिशंस, हाँ न्यूट्रिशन के टाइप्स हम आपको अच्छे से नहीं डिफाइन किए हुए हैं क्योंकि वो आप लोगों के सिलेबस में है नहीं है। And now we are going with the syllabus only. ठीक है, एक्स्ट्रा प्रेशर हम अभी आप पे नहीं डालना चाह रहे हैं। जब एक बार सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा then we will make videos on extra topic which can come on your competitive examination as you will apply somewhere. तो आप लोगों को उस वक्त जब ज़रूरत होगा वीडियोस का then we will provide you that kind of video. But right now उतना ही प्रोवाइड करवाया जाएगा जितना आप लोगों को ज़रूरत है। तो आज हम लोग पढ़ेंगे respiration, टॉपिक हमारा रहेगा respiration. ठीक है, तो सबसे फर्स्ट हम लोग समझते हैं कि ब्रीदिंग और respiration में डिफरेंस क्या है। हम लोग बोलते हैं ना कि हम लोगों का सांस रुक रहा है, is that respiration और ब्रीदिंग? थोड़ा सा फ़र्क समझिए हम लोग यहाँ पे। तो हम लोग जब यहाँ पे फ़र्क सम, फ़र्क समझेंगे तो समझ में आएगा कि ब्रीदिंग उसको कहते हैं जिसमें हम लोग सांस ले रहे हैं और सांस को जाने दे रहे हैं, यानी छोड़ रहे हैं वापस। तो सिर्फ इतने की प्रक्रिया को ही ब्रीदिंग कहा जाता है। उसके बाद वो हवा हमारे अंदर क्या कर रहा है वो ब्रीदिंग में काउंट नहीं हो रहा है। इस बात को बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा आप लोग, एक बार समझोगे लाइफ टाइम काम आएगा।
ब्रीदिंग किसे कहते हैं? जब हम लोग ऑक्सीजन इनहेल करते हैं और एक्सहेल हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड करते हैं, वो ब्रीदिंग होता है। और Respiration क्या होता है? जो ऑक्सीजन हम लोग इनहेल कर रहे हैं वो किस तरह से हमारे सेल्यूलर Respiration में एक्ट कर रहा है और हमारे सेल से एनर्जी को रिलीज़ करवा रहा है, ठीक है। और फिर जितना भी वेस्ट मटेरियल है हमारे बॉडी का कलेक्ट करके कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट करके एक्सहेल कर रहा है, वो हुआ Respiration. सिंपल सा सॉलिड सा इसका यही डिफरेंसन है, डिफ्रेंसिएशन है, डिफरेंस बस इतना ही है, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं breathing, it is a mechanism of inhaling oxygen and exhaling carbon dioxide. जैसे हम आपको बता चुके हैं कि इसमें क्या होता है कि हम लोग ऑक्सीजन यानी O2 को इनहेल करते हैं, यानी कि सांस लेते हैं। इसमें हम लोगों को सिर्फ ऑक्सीजन को छान करके लिया जाता है, बाकी किसी भी गैस को हमारा जो लंग्स है इस तरह से उसका मैकेनिज्म है, इस तरह से उसको बनाया गया है कि that we inhale only oxygen from the air, natural air छान लेते हैं। लेकिन कहीं इस तरह के स्पेस में हम लोग फंस जाते हैं जहाँ पे किसी और तरह का, अ, गैसेस है एनवायरनमेंट में, लाइक कि समवेयर मीथेन गैस लीक हो जाता है, तो आप अगर एक्स्ट्रा मीथेन गैस इनहेल कर लेंगे then you will come near death, तो आप, अ, मौत के करीब आ सकते हैं। तो उस तरह से हम लोगों को थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा, बट here. और हम लोग एक्सहेल क्या करते हैं? CO2। किसके बाद? जब हम लोगों का एटीपी फॉर्मेशन हो जाता है, एनर्जी रिलीज हो जाता है, उसके बाद। नेक्स्ट देखते हैं Respiration. It is a biochemical process in which the cells of an organism releases energy by taking oxygen and liberates carbon dioxide. जैसे कि हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि Respiration क्या होता है कि वो, वो बायोकेमिकल प्रोसेस होता है जिसमें हमारा जो सेल होता है, जो हमारा सेल है बॉडी का, वो हमारा एनर्जी रिलीज करता है। बोलोगे कि कैसे करता है, तो हम आप लोगों को न्यूट्रिशन में पढ़ा चुके हैं कि किस प्रोसेस के थ्रू हम लोगों का वहाँ पे फूड को कॉम्प्लेक्स टू सिंपलर में कन्वर्ट किया जाता है। उसका जितने न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो सेल क्या करता है, एब्जॉर्ब करके रखता है। तो सारा न्यूट्रिएंट्स तो वो एब्जॉर्ब करके रखा, लेकिन उसको हम लोगों के बॉडी में घूमना भी तो चाहिए, सर्कुलेशन होना चाहिए ना। तो सर्कुलेशन कब होगा? इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, यानी कि O2 के प्रेजेंस में ही हमारा एनर्जी रिलीज होगा, नहीं तो वो सेल उसको रखे रहेगा तिजोरी में बंद करके।
आप लोग देखते हो दादी अम्मा जो लोग रहती हैं वो सारे पैसे को तिजोरी में बंद करके रख देती हैं, निकालती ही नहीं है। कब तक? जब तक आप लोग उनको प्रेशर नहीं करते हो कि नहीं नानी दो नो दो दो, हमको ये खरीदना है वो खरीदना है, तब तक वो निकालेंगे ही नहीं। सिमिलर यहाँ पे भी है, अगर O2 pressure ना करे सेल को तो सेल हमारा एनर्जी रिलीज करेगा ही नहीं, और जब हमारा एनर्जी रिलीज नहीं होगा then we will come near death. ठीक है, बार बार डेथ की बात कर रहे हैं, ऐसा कुछ बात नहीं है, सिर्फ समझा रहे हैं आप लोगों को। नेक्स्ट देखेंगे एटीपी क्या होता है। ठीक है, तो एटीपी आपका क्या होता है उसको थोड़ा सा अच्छे से समझेंगे, और हम नीचे आप लोगों को उसके लिए डेफिनेशन भी दे दिए हैं ताकि आप लोगों को ब्रॉड वे में समझ में आए। एटीपी इन शॉर्ट फॉर्म समझ लीजिए कि करेंसी होता है एनर्जी का, है ना। जैसे कि अभी हम लोग करेंसी यूज़ करते हैं ना, जहाँ जाते हैं कुछ खरीदना होता है तो हम लोग तुरंत पैसा देते हैं, सामान खरीद लेते हैं। सिमिलर एटीपी है, अगर एनर्जी चाहिए then we spend ATP over it. तो ATP is the currency of energy. और यहाँ पे देखिए इसका फुल फॉर्म आप लोगों के लिए हम लिख दिए हैं, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, यानी कि ये फॉस्फेट, एडेनाइन और राइबोस शुगर का मिक्सचर है। और इसको कहाँ से ब्रेक डाउन किया जाता है? ग्लूकोज से। ठीक है, जैसे आप लोग देखते होंगे कि बहुत हेवी आप लोग कुछ वर्कआउट करके आते हो या फिर रनिंग करके आ रहे हो या गेम खेल करके आ रहे हो, तो ये सब करने के बाद आप लोगों का क्या होता है, थकावट होती है, बहुत सारा आपका एनर्जी लॉस्ट हो गया रहता है, तो आपको मम्मी तुरंत ग्लूकोज घोल करके दे देगी, तो तुरंत से एनर्जेटिक आ जाते आ जाता है ना एनर्जी। क्यों? क्योंकि हम लोगों को उतना प्रोसेस से नहीं गुजरना पड़ा कि हम लोग खाना खाएं, फिर चबाया, न्यूट्रिशन हुआ, डाइजेशन हुआ, एब्सॉर्प्शन हुआ, एसिमिलेशन हुआ, फिर एनर्जी रिलीज हुआ। उतना वेट नहीं कर सकते हैं क्योंकि हमारा एनर्जी बहुत लॉस्ट हो चुका है। तो हम लोग क्या करते हैं, उसका शॉर्ट फॉर्म क्या करते हैं, ग्लूकोज डायरेक्ट पी लेते हैं, तो तुरंत उस पर ऑक्सीजन काम करता है, तुरंत एटीपी रिलीज होता है और हम लोग फिर से एनर्जेटिक फील करने लगते हैं। ठीक है, यही होता है हमारा एटीपी। तो एटीपी और एडीपी, आप लोग एक वर्ड और मिलेगा एडीबी, एडीपी, एडिनोसिन डाइफॉस्फेट। तो देखिए दोनों में सिंपल सा डिफरेंस ये है कि इसमें तीन फॉस्फेट होते हैं और उसमें दो, ट्राई मीन्स तीन, डाई मीन्स दो। ठीक है, इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर डिस्कस करेंगे ताकि आप लोगों का कॉन्सेप्ट कम्प्लीटली क्लियर हो जाए। तो फिर नेक्स्ट देखते हैं respiration के टाइप कितने होते हैं। How many types of respiration we have to study. तो फर्स्ट एरोबिक respiration.
एरोबिक Respiration यहाँ पे हम आपको सिंपली समझा देते हैं। एरो वर्ड जहाँ पे भी होगा हमेशा याद रखिएगा वो ऑक्सीजन से रिलेटेड एयर के बारे में बहुत बात हो रही है, एयर which has oxygen, ठीक है। तो एरोबिक Respiration मतलब हो गया the cellular respiration in presence of oxygen. अब सेल्यूलर Respiration ही क्यों हो रहा है, तो हम आपको जैसे पहले ही बताएँ कि हमारे बॉडी का जो सेल होता है वही हमारा ग्लूकोज को स्टोर करके रखता है, ठीक है। तो सेल्यूलर Respiration होगा तभी हमारा एनर्जी रिलीज होगा। तो एरोबिक Respiration क्या होता है, एक वर्ड में हम लोग इसको समझ लेते हैं कि it is a type of cellular respiration that takes place in the presence of oxygen to produce energy. तो ये एक टाइप का सेल्यूलर Respiration होता है, ठीक है। देखिए हम यहाँ पे ब्रैकेट में सेल्यूलर Respiration लिख दिए हैं। देखिए बड़े-बड़े हम आपको डेफिनेशन नहीं लिखवाएँगे, समझना है आपको। बहुत बड़ा-बड़ा डेफिनेशन लिखवाएँगे जो समझ में ही नहीं आएगा आपके तो कोई फ़ायदा नहीं है, इसलिए हम आपको शॉर्ट से लिखवाएँ। तो it is a type of cellular respiration that takes place in presence of oxygen to produce energy in the form of ATP. Simple सा, इसको खुद से ही बना लोगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपका उसका केमिकल इक्वेशन भी हम आपको लिख दिए हैं। देखिए सी सिक्स, थोड़ा शॉर्ट है तो इसको हम फिर से लिख देते हैं, C six H twelve O six. हमेशा याद रखिएगा ये किसका केमिकल इक्वेशन है, ग्लूकोज का ये केमिकल फार्मूला है और इसका इक्वेशन हम लोग अभी बनाए हैं। तो ग्लूकोज का क्या है, C six H twelve O six. ये किसके प्रेजेंस में ब्रेकडाउन हो रहा है, तो ऑक्सीजन के, ठीक है। तो यहाँ ऑक्सीजन है आपका, देखिए, और रिलीज क्या कर रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी, जो हम लोगों को रिक्वायर्ड है। एनर्जी तो हम लोगों को चाहिए ना। तो ये आप लोग इसका केमिकल इक्वेशन ज़रूर से याद कर लीजिएगा, it is important. मान लीजिए एक नंबर या दो नंबर में पूछ देगा, ज़्यादा मार्क्स का ये नहीं आता है, तभी आएगा जब हम लोगों को कम्प्लीटली बोलेगा कि एरोबिक Respiration को डिफाइन कीजिए, तभी, नहीं तो ऐसे ये एक नंबर या फिर ज़्यादा से ज़्यादा दो नंबर में आ सकता है। नेक्स्ट देखते हैं अनएरोबिक Respiration. आप लोग जैसे कि इंग्लिश में भी पढ़ते होगे यू एन, ए एन, एक्स, ये सब हम लोग हमेशा किसी चीज़ को नेगेटिव करने के लिए करते हैं, यानी कि जब उसका एंटी यूज़ होता है तब हम लोग ये सारे वर्ड्स को यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे एनएरोबिक यानी कि एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, सिंपल सी बात है ना, वर्ड से ही हम लोग समझ लेंगे, Biology हम लोगों को समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो देखिए एनारोबिक Respiration क्या हो गया, it is a type of cellular respiration that takes place in the absence of oxygen to produce energy. जो ऑक्सीजन के एब्सेंस में एनर्जी प्रोड्यूस कर रहा है, ऐसा सेलुलर Respiration, तो ऐसा कब होगा, कैसे हो जाएगा बताओ? यहाँ पे तब होगा जब हम लोगों का ग्लूकोज खुद ही ब्रेक डाउन हो जाएगा और क्या बनाएगा, अल्कोहल बनाएगा। अल्कोहल का देखिए केमिकल फॉर्मूला लिख दिए हैं, ऐसे हम आपको एक बार फिर से दिखा देते हैं, C two H five O H, यानी कि सी आपका दो है, हाइड्रोजन फाइव है यानी कार्बन दो है, हाइड्रोजन फाइव है और हाइड्रोक्साइड एक है। इसको हम लोग अल्कोहल कहते हैं, ये अल्कोहल का है। ठीक है, बाकी आप लोगों को ग्लूकोज का पता चल ही गया है, C six H twelve O six, carbon dioxide का सी ओ टू और ए टी पी रिलीज होगा। ठीक है, तो ये बिना ऑक्सीजन के ही ग्लूकोज जब आपका ब्रेकडाउन हो जाएगा, अल्कोहल, कार्बन डाइऑक्साइड और एनर्जी रिलीज करेगा, उसको हम लोग एनारोबिक Respiration कहते हैं, सिंपल सा वर्ड में। तो अभी तक हम लोग क्या-क्या पढ़े हैं कि ब्रीदिंग क्या होता है, तो ब्रीदिंग क्या होता है, जब हम लोग ऑक्सीजन इनहेल करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल करते हैं, तो वो ब्रीदिंग हो गया। Respiration क्या हुआ, बायोकेमिकल प्रोसेस जिसमें हमारा ऑक्सीजन क्या बनाता है, एटीपी रिलीज करवाता है सेल्यूलर Respiration के थ्रू। Respiration कितने टाइप के होते हैं, दो तरह के, एरोबिक यानी कि जो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हो, और अनएरोबिक जिसमें ऑक्सीजन एब्सेंट हो। ठीक है, केमिकल इक्वेशन दोनों का हो गया कि एक में क्या होता है कि ग्लूकोज हमारा ऑक्सीजन के साथ ब्रेक डाउन होता है और एक में क्या होता है कि बिना ऑक्सीजन के ब्रेक डाउन होता है अल्कोहल, सी ओ टू और एटीपी में। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं हम लोग फेजेस ऑफ Respiration। हम पहले ही बता दे रहे हैं कि अभी ये क्लास-10 के सिलेबस में नहीं है, आपके यानी कि एनसीईआरटी के बुक में नहीं है, बट रिस्क नहीं लेंगे हम लोग, इसको हम लोग थोड़ा सा देख लेंगे। तो तीन फेजेस में Respiration हम लोगों का होता है, यानी कि तीन फेज ऐसे होते हैं जिसमें कि हमारा, अ, एटीपी फॉर्मेशन होता है। ठीक है, तो फर्स्ट हो गया ग्लाइकोलाइसिस, सेकंड है आपका ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन, ठीक है, ग्लाइकोलाइसिस, ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन और साइट्रिक एसिड साइकिल, जिसको हम लोग क्रेब्स साइकिल भी पढ़ते हैं। क्रेब्स साइकिल इंपॉर्टेंट है, ये दो नंबर तीन नंबर में आ जाता है। ठीक है, तो क्रेब्स साइकिल हम लोग देखेंगे। ग्लाइकोलाइसिस में एक्चुअल में क्या होता है थोड़ा सा हम लोग समझते हैं। ग्लाइकोलाइसिस में ग्लूकोज जो है वो दो एटीपी बनाता है, यानी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। फिर उसको पायरुवेट में चेंज किया जाता है। पायरुवेट क्या होता है हम आपको प्रीवियस वीडियोस में बता चुके हैं। लैक्टिक एसिड प्लस एनर्जी, इसको हम लोग पायरुवेट कहते हैं। फिर आपका फर्मेंटेशन, ऑक्सीडेटिव डीऑक्सी कार, कार्बोक्सिलेशन, ये सब होकर के जो आपका 36 एटीपी फॉर्म होता है वो ग्लाइकोलाइसिस होता है। तो इसको हम बहुत अभी आपको डिटेल में नहीं समझा पाएंगे क्योंकि आप लोग इसको पढ़े नहीं हैं, तो इसके लिए हमको एक प्रॉपर वीडियो चाहिए ताकि हम इस पर आपको पूरा कम्प्लीटली समझा सकें, ठीक है। और हाँ, अगर आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट में ज़रूर बोलना ताकि हम उस पर एक और वीडियो आप लोगों को दे सकें। फिर ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन में क्या होता है, इसमें भी एटीपी मॉलिक्यूल ही आपका रिजल्ट में आता है, लेकिन इसको हम लोग जो सेल का माइटोकॉन्ड्रिया होता है, यानी जो प्लांट में आपका जो सेल्यूलर Respiration होता है उसके लिए भी हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। फिर क्रेब्स साइकिल तो हम आपको पढ़ाना ही है, इसको बिना पढ़े तो आप लोगों को होगा ही नहीं। नेक्स्ट है आपको, हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट क्या होता है, तो it is a currency of energy, इसको खर्च करेंगे तो एनर्जी मिलेगा, सिंपल सी बात। चलिए, इतना देर से हम लोग what is cellular respiration, what is cellular respiration पढ़ रहे थे, तो समझ लेते हैं इसको क्या होता है। सेल्यूलर Respiration होता है जब हमारा बॉडी में ऑक्सीजन के प्रेजेंस में, ठीक है, एनर्जी रिलीज होता है सेल के अंदर, तो वो होता है सेल्यूलर Respiration। इसको हम आपको एक नोट्स दे दिए हैं। Cellular respiration is a set of metabolic reaction that takes place in all living cells. हमेशा याद रखना, लिविंग सेल्स ही क्यों बोलते हैं, क्योंकि डेड सेल का कोई फंक्शन नहीं होता है, याद रखोगे। तो डेड सेल का जब फंक्शन ही नहीं होता है तो हर चीज़ हमारा लिविंग सेल में ही होगा, ठीक है। To release energy by converting biochemical energy from nutrients into adenosine triphosphate. Based on the oxygen demand, cellular respiration is divided into aerobic respiration and anaerobic respiration. ये सिर्फ आपके लिए हम, अ, डेफिनेशन दे दिए हैं ताकि आप लोग इसको नोट डाउन कर लो, और अगर आप लोगों को याद करना हो तो याद कर लो। ये सिंपल सा है, क्या होता है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कि सेल्यूलर Respiration प्लांट्स में कहाँ होता है। तो आप लोगों को एक नंबर का क्वेश्चन में याद रखना है, what is the power house of plant cell. Plant cell का पावर हाउस किसको कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया। तो जब मा-, माइटोकॉन्ड्रिया आपका पावर हाउस है तो जाहिर सी बात है कि सेलुलर Respiration वहीं होगा, तभी तो एटीपी रिलीज होगी ना, और जब एटीपी रिलीज होगी तभी तो एनर्जी मिलेगा प्लांट को, तभी तो वो ग्रो करेगा।
ठीक है, तो याद रखोगे कि सेल्यूलर Respiration प्लांट में हमेशा कहाँ होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में। ये एक नंबर का एमसीक्यू क्वेश्चन में आ सकता है, तो इसको याद रखोगे अच्छे से। आज के लिए इतना ही। और अगर आप लोगों को कोई भी क्यूरी, क्वेरी है, किसी तरह का भी आपको क्वेश्चन पूछना है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा। और thank you, like, comment and subscribe our channel the BITN. Thank you for watching the BITN. Thank you, thank you very much.